नमस्कार friends, myself doctor Shikha. Friends, आज के वीडियो में हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करने वाले हैं जो कि महिलाओं की हेल्थ से जुड़ा बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू होता है। आज के समय में 10 में से हर तीसरी या चौथी फीमेल में ये प्रॉब्लम देखने में आ रही है और दिन पर दिन इसकी संख्या बढ़ती ही जा रही है। इस इशू का नाम है pcod, यानी कि polycystic ovarian disease या पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम, जिसको आम भाषा में गर्भाशय की रसौली या गर्भाशय में गांठ होना भी कहते हैं। मेडिकल टर्म में इसको ओवरी में सिस्ट होना या ओवरी में गांठ होना बोलते हैं। फ्रेंड्स, ये एक ऐसी समस्या होती है जिसकी वजह से महिलाओं में या फीमेल्स में और भी बहुत सारी समस्याएं देखने को मिलती हैं। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम pcod के बारे में डिटेल में बात करेंगे कि pcod क्या होता है, ये क्यों होता है, इसके क्या साइन एंड सिम्टम्स होते हैं और pcod किस तरह की फीमेल्स में ज़्यादा देखने को मिलता है। और इसी के साथ हम ये भी जानेंगे कि pcod के इलाज के लिए क्या ऑपरेशन ही एकमात्र उपाय है। आखिर में बहुत अच्छी असरदार होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बारे में बताऊंगी, ऐसी मेडिसिन्स जो मैंने अपने क्लिनिक में काफ़ी सारे पेशेंट्स को दी है और वो ठीक हुए हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं या आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो के राइट हैंड साइड में सब्सक्राइब का रेड कलर का बटन दिया हुआ है, उसको प्रेस कर दें और उसी के साथ बेल बटन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि आपको मेरे आगे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन समय पर मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जान लेते हैं कि pcod क्या होता है। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, polycystic ovarian disease. तो पॉली का मतलब होता है जहाँ पर भी आपको पॉली लगा हुआ दिखे तो उसका मतलब होता है मल्टीपल या फिर बहुत सारे, और सिस्टिक का मतलब होता है सिस्ट या फिर गांठ, और ओवेरियन है तो यानी कि ओवरी में, तो ओवरीज में बहुत सारी गांठें देखने को मिलती हैं इस कंडीशन में। और ये जो गांठें होती हैं ये पानी से भी भरी हुई हो सकती हैं या फिर ब्लड से भी भरी हुई हो सकती हैं। देखने में गुब्बारे जैसा स्ट्रक्चर लगता है इनका। तो जैसा कि आप पिक्चर में भी देख सकते हैं ये किस तरह की होती है। नॉर्मल ओवरी आपको किस तरह की दिखेगी और पॉलीसिस्टिक में आपको ओवरी किस तरह की दिखेगी। इसी कंडीशन को हम polycystic ovarian disease या pcod कहते हैं। अब जान लेते हैं कि इसके क्या कारण होते हैं, polycystic ovarian disease क्यों हो जाती है बॉडी में। तो इसका जो मेजर कारण होता है, जो सबसे बड़ा रीज़न होता है, वो ये होता है महिलाओं की बॉडी में जब पुरुषों के हार्मोन ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो इस वजह से pcod हो जाता है। बेसिकली महिलाओं के शरीर में दो तरह के हार्मोन काम करते हैं, ईस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन, जो उनके रिप्रोडक्शन में और पीरियोडिकल साइकिल में हेल्प करते हैं। तो oestrogen and progesterone female hormones होते हैं। तो जब फीमेल्स की बॉडी में मेल हार्मोन बढ़ने लगता है और फीमेल हार्मोन कम होने लगता है तो इस कंडीशन में pcod हो जाता है। मेल हार्मोन को हम एंड्रोजन कहते हैं और यही लेवल जब एंड्रोजन का लेवल बढ़ने लगता है तो pcod की कंडीशन हमें देखने को मिलती है। और फ्रेंड्स, बॉडी में जब इस तरह का चेंजेस आता है तो बहुत सारे हमें इशू देखने को मिलते हैं, जैसे कि महिलाओं की पीरियड साइकिल डिस्टर्ब होने लगती है। जिसको भी pcod होता है उनको कभी टाइम से 10-15 दिन पहले ही पीरियड आ जाता है या फिर 10-15 दिन बाद पीरियड आता है।
या बीच बीच में भी उनकी साइकिल हमेशा डिस्टर्ब रहती है। महीनों तक उनको पीरियड्स नहीं होते हैं, दो चार महीने छः महीने तक भी पीरियड्स नहीं होते हैं। तो ये बेसिकली एक एंडोक्राइनल डिसऑर्डर है, हार्मोन की उतार चढ़ाव की वजह से होने वाला प्रॉब्लम है, इसलिए इसमें हार्मोन्स का फ्लक्चुएशन होता है। अब बात कर लेते हैं कि आप कैसे पहचानेंगे कि आपको pcod हो चुका है। इसकी पहचान करने के लिए अगर आपकी बॉडी में ये तीन चेंजेस दिखने लगे तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपको pcod होने वाला है या फिर आपको pcod हो रहा है। सबसे पहला जो चेंज है वो होता है इर्रेगुलर पीरियड, यानी कि पीरियड्स का आगे पीछे हो जाना या बहुत टाइम तक पीरियड्स का ना आना। दूसरा जो चेंज होता है वो ये होता है आपकी बॉडी में मेल हार्मोन्स का बढ़ जाना, जिसकी वजह से क्या होता है अगर आपकी बॉडी में मेल हार्मोन बढ़ जाएगा <clears throat> तो आपकी बॉडी में एक्सेसिव हेयर ग्रोथ होने लगेगा, जैसे कि बियर्ड्स की जगह पर बाल आ जाना और मुस्टैचेस की जगह पर बाल आ जाना, बॉडी में बहुत ज़्यादा हेयर ग्रोथ होने लगता है। और तीसरा चेंज होता है आपकी ओवरीज में सिस्ट होना। तो ये सारे चेंजेस अगर आपको दिखते हैं तो आपको अलर्ट हो जाना चाहिए कि आप pcod की कैटेगरी में आ रहे हैं। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं इसके होने के पीछे क्या वजह हो सकती है, क्या कारण हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मेडिकल साइंस में एग्जैक्ट रीज़न इसका नहीं मिला है कि इसकी वजह से pcod होता है, कोई एक एग्जैक्ट कारण नहीं पता चला है अभी तक, लेकिन कुछ स्टडीज़ हुई हैं, इसके बेस पर हम कुछ कॉजेज़ को इंक्लूड कर सकते हैं। तो pcod होने के पीछे आपका फैमिली हिस्ट्री एक रीज़न हो सकता है, मतलब अगर आपकी मदर को pcod हो चुका है या प्रेजेंट में है तो आपको भी pcod होने के चांसेस होते हैं। ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जो जनरेशन टू जनरेशन भी ट्रांसफ़र होती है। फ्रेंड्स, अब जान लेते हैं pcod के साइन एंड सिम्टम्स यानी कि लक्षण क्या होते हैं। जैसा कि मैंने आपको अभी बताया, अगर आपको pcod है तो आपकी बॉडी में एक्सेसिव हेयर ग्रोथ देखने को मिलता है, बॉडी में बाल ज़्यादा हो जाते हैं और <clears throat> आपके चेहरे पर, आपके फेस पर, बियर्ड्स के एरिया में, आपकी दाढ़ी के एरिया में, उस एरिया में फीमेल्स के भी बाल आने लग जाते हैं, हेयर ग्रोथ होने लग जाता है, या आपके पेट पर बाल आ सकते हैं, आपकी थाइज पर बाल आ सकते हैं। तो इस तरह के सिम्टम देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट सिम्टम होता है एक्ने या पिंपल होना। अगर आपको pcod है तो आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा पिंपल आने लगेंगे, एक्ने होने लगेगा, क्योंकि pcod में हार्मोन्स का फ्लक्चुएशन होता है, तो इस वजह से आपके चेहरे पर एक्ने या पिंपल देखने को मिलते हैं। तीसरा सिम्टम होता है इर्रेगुलर पीरियड। फ्रेंड्स, pcod की कंडीशन में छः महीने से लेके एक साल तक भी पीरियड्स का गैप हो सकता है। इतना टाइम तक भी किसी किसी को पीरियड्स नहीं आते हैं pcod के केस में। और जब पीरियड आता है तो बहुत ज़्यादा heavy bleeding होती है, जिसकी वजह से पेशेंट को टायर्डनेस होती है, बहुत थकान होती है, वीकनेस फील होती है। अगला जो सिम्टम होता है वेट गेन होना, यानी कि आपकी बॉडी में आपका वजन बढ़ने लगता है, आप ओबीज होने लगते हैं, धीरे धीरे मोटे होने लगते हैं, क्योंकि इस वक्त बॉडी का मेटाबॉलिज्म बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होने लग जाता है। इस कारण से लोगों की बॉडी में वेट गेन करने की टेंडेंसी आ जाती है। इसी के साथ साथ बॉडी में स्किन का कलर जगह जगह से डार्क होना स्टार्ट हो जाता है। गर्दन पर देखने को मिल सकता है या आर्म पिट में देखने को मिल सकता है। इस कंडीशन को हम हाइपर पिगमेंटेशन कहते हैं।
फ्रेंड्स, अब चलते हैं इसके ट्रीटमेंट पार्ट की तरफ। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि अगर किसी को pcod है तो क्या ऑपरेशन ही एकमात्र इलाज होता है। फ्रेंड्स, pcod एक ऐसी कंडीशन है जिसको अगर आपने ऑपरेट करवा भी लिया या इसका ऑपरेशन आपने अगर करवा भी लिया तो ये दोबारा से डेवलप होने लग जाता है, क्योंकि जो आपके सेल्स में टेंडेंसी डेवलप हो चुकी है सिस्ट बनाने की, तो वो ऑपरेशन से पूरी तरह से नहीं जाती है, तो ऑपरेशन से नहीं ठीक हो सकती है पूरी तरह से। इसके लिए आपको मेडिकेशन की ज़रूरत होती है, लेकिन होम्योपैथी में इसका पूरी तरह से सफल और सुरक्षित इलाज मौजूद है। फ्रेंड्स, मैंने अपने क्लिनिक में काफ़ी pcod के पेशेंट्स ठीक किए हैं। फ्रेंड्स, फिर भी मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी आप अपने नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर्स के कंसल्ट में अपना ट्रीटमेंट लें, क्योंकि फ्रेंड्स हर पेशेंट की बॉडी और प्रकृति अलग-अलग होती है, तो आपके ओवरऑल सिम्टम्स लेकर आपका ट्रीटमेंट स्टार्ट होता है। फिर भी मैं आपसे कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन शेयर करूँगी। तो सबसे पहली मेडिसिन है इस कंडीशन के लिए ओफोरिनम या ओवेरिनम। इस मेडिसिन का क्या काम होता है, ये मेडिसिन आपकी ओवरीज को मैच्योर करने का काम करती है, क्योंकि फ्रेंड्स ये pcod की कंडीशन में ओवुलेशन का डिस्टर्ब हो जाना एक बहुत बड़ा रीज़न होता है pcod होने का। तो ये मेडिसिन आपके ओवुलेशन को नॉर्मल करने का काम करती है और जब ओवुलेशन ठीक रहेगा तो आगे प्रॉब्लम बढ़ेगी नहीं। तो ये आपके प्रॉपर साइकिल को, प्रॉपर आपके ओवुलेशन को मेंटेन करती है ये मेडिसिन। इस मेडिसिन की आपको सिक्स सी एच पोटेंसी में लेकर आना है इस मेडिसिन को। और ये आपको कैसे लेनी है, ये आपको दिन में तीन बार लेनी है, दो दो बूंदें। अगली मेडिसिन है एपिस मेलिफिका, इसकी आपको थर्टी पोटेंसी लेनी है और इसको भी आपको दिन में तीन बार दो दो ड्रॉप्स लेना है। फ्रेंड्स, अगली जो मेडिसिन है वो बहुत एक्सीलेंट रिजल्ट देखे गए हैं। ये मेडिसिन है जेनोसिया अशोका, मदर टिंचर में आपको इसको लेना है। ये एक यूट्राइन टॉनिक का काम करता है, बहुत अच्छा होता है फीमेल्स की प्रॉब्लम्स के लिए, pcod के लिए, इरेगुलर पीरियड्स के लिए ये बहुत अच्छा काम करता है इस कंडीशन में। अशोका मदर टिंचर को आपको दिन में तीन बार लेना है, एक चौथाई कप पानी में बीस बीस बूंदें डालकर आपको दिन में तीन बार लेना है। तो फ्रेंड्स, ये सभी मेडिसिन आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देंगी और इससे काफ़ी पेशेंट ठीक हुए हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेडिसिन आपको तीन से चार महीने तक कंटिन्यू लेनी है, बीच में आपको ब्रेक नहीं करना है। अगर आप मेडिसिन की कंटिन्यूटी बनाए रखेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। मैं आपको कुछ प्रिवेंटिव टिप्स बताने जा रही हूँ, तो उसको आप ध्यान में रखिए। मेडिसिन के साथ साथ अगर आप इसको भी ध्यान में रखेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने वेट पर ध्यान देना है। अगर आप मोटे हो रहे हैं, आपका वेट बढ़ रहा है, तो आप एक्सरसाइज करना शुरू कर दीजिए। दूसरा आपको क्या करना है, दूसरा आपको डाइट में चेंजेस करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा आलू या चावल खाते हैं, कार्बोहाइड्रेट किसी फॉर्म में लेते हैं, तो उसको बंद कर दें या उसका लिमिटेड अमाउंट में सेवन शुरू कर दें। इसके अलावा फ्रेंड्स, मीठा आपको कम से कम खाना है, शुगरी चीज़ें बहुत कम से कम लेनी है, बाहर का जंक फूड बहुत कम खाना है, मैदा वाली चीज़ें बिल्कुल बंद कर देनी है, क्रीम, मक्खन, बटर, इस तरह की जो चिकनाई वाली चीज़ें हैं इसको आपको बंद कर देना है। और ज़्यादा से ज़्यादा आपको पानी पीना है, लिक्विड आपको ज़्यादा कंज्यूम करना है। और इसी के साथ साथ नारियल पानी भी आप पी सकते हैं, जूस पी सकते हैं, फ्रेश फ्रूट जूस आप पी सकते हैं। अगर हो सके तो आप हल्का गुनगुना पानी पिएँ तो इससे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। गुनगुना पानी आपकी जो फैट होता है उसको भी बर्न करने का काम करता है, आपकी कैलोरीज को बर्न करने का काम करता है।
So friends, that's all about PCOD. I hope आपको आज का वीडियो बहुत अच्छा लगा हो और आपके काम आया हो। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है, मेरा एफर्ट अच्छा लगा है, तो कृपया मेरे वीडियोस को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें और जिसको इसकी नीड है, इस pcod जिसको भी है, उन सभी को आप ये वीडियो शेयर कर सकते हैं और उनको इस चीज़ का बहुत लाभ मिलेगा इस वीडियो से उनको। तो फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियोज़ को ज़रूर शेयर करें अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ। तब तक के लिए stay healthy and stay happy. Thank you so much for watching. Bye.